दोस्तों अल्रेडी मैंने आपको अपडेट दिया था कल हीरो की तरब से करिज्मा XMR 210 CC को लेकर कि ये बाइक जो है 29 अगस्त को 2023 में ओफिसली लाउंच हो जाएगी और फाइनली हीरो की तरब से करिज्मा XMR 210 CC की बाइक जो है इंडियन टू बिलर माकेट में ओफिसली लाउंच हो चकी है सारी चीज़ें रिवील हो चुकी है लुक्स डिजाइन और स्टाइल लाइक आपको देखने को मिली रहे होंगे ओफिसल वीडियो में ये जो लाउंच इवेंट है इसके लाउंच इवेंट में आपको रित्ते कुरेशन शर्वी देखने को मिले हैं अगर आपने ये लाउंच इवेंट नहीं देखा है तो आप हीरो के ओफिसल चैनल पर जाकर चैक आउट कर सकते हैं बाकि आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ हीरो की करिज्मा लीजेंडरी एक्समा टूहंट टैन सेसी की बारे में बाइक के कितने कलर्स हैं कितने प्राइज रखे गए हैं और बाइक में आपको क्या-क्या फीचर आफर किये गए हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बाइक के प्राइस के बारे में तो कंपनी की तरब से इस बाइक के आपको तीन प्राइस देखने को मिले हैं जो कि आप फोटो में देख पा रहोंगे लॉंच इवेंट में जो है इस बाइक के प्राइस को भी रिवील कर दिया है जो कि आप फोटो के अंदर देख पा रहोंगे तीन प्राइस जो है कंपनी की तरब से इस बाइक के रिवील हुए हैं जो कि आपको यह एक्शो रूम देखने को मिलेगी बागी दूस्तों बात करते हैं बाइक के फीचर्स के बारे में ओवराल बाइक के लुक्स डिजाए स्टाइल तो काफी दा स्पोर्ट ही लग रहा है जो कि आप ओफीसियल वीडियो में भी देख पा रहा होगे जो कि लॉंच इवेंट की वीडियो है बागी दूस्तों बात करते हैं बाइक के लाइक फीचर्स के बारे में सबसे पहले पफुमेंस के बारे में बात कर लेते हैं दूस्तों इस बाइक में आपको 210C का सिंगल स्लेंडर लिकुड कूलिंग इंजन दिया गया है जिसमें आपको 4 ball देखने को मिलेंगे overall power के point of view से बाइक काफी अच्छी है and 25 HP की power देखने हो मिलेगी no doubt काफी the powerful engine है जो की आपको like 30 Nm के असपास torque generate करके दीगा overall pickup आपको काफी अच्छा देखने हो मिल जाएगा बाइक में overall आपको initial boost बाइक में काफी अच्छा देखने हो मिलेगा जिसकी विज़से आप like over tag easily कर सकते हैं 36 speed gearbox transmission बाइक में offer की गए हैं तो इसकी विज़से आपको engine में refinement और reliability भी काफी अच्छी देखने हो मिलेगी जिसकी विज़से road pair आपको riding करते समय इंजन में काफी अच्छी smoothness फिल होगी कोई भी vibration आपको bike के अंदर देखने को नहीं मिलेगी और bike में आपको assistance lever clutch भी offer कर दिया गया है तो दोस्तो bike की engine performance आपको काफी अच्छी देखने हो मिलेगी जो कि मैंने आपको explain कर दिये बाइक की front में आपको telescopic fork suspension दिये गया है तीन color scheme दिये गया है जो कि मैं आपको last में explain कर दूँगा और bike के आपको rear part में 6 step monosock adjustable suspension देखने हो मिलते है जो कि काफी इच्छी बात है और बात करें bike के instrument console के बारे में इसमें आपको like LCD instrument console दिया गया है जिसके अंदर आपको सारे basic reminder feature देखने हो मिलेंगे और इसमें आपको mobile phone connectivity वाले सारे connected feature देखने हो मिलेंगे like bluetooth feature दिया गया इसमें and turnwire time navigation का feature भी दिया गया है and bike के instrument console में आपको like gear position indicator का option भी देखने हो मिलेगा and clock like सारे basic reminder feature देखने हो मिलेंगे विद यूनिक LED DRLs के साथ daytime running और बाइक में आपको indicator भी LED offer किये गए है company की तरप से और tail light भी आपको LED देखने को मिलती है overall all LED lights का setup है बाइक में काफ़ी अच्छे comfort feature है USB charging port भी है और साथ ही दोस्तों बाइक के looks design style तो काफ़ी ज़्यदा like aggressive है like इस पर आपको काफ़ी अच्छा design देखने को मिलता है और आपको instrument console के उपर और headlight के उपर आपको wind visor देखने को मिलता है adjust जो कि आप wind के साब से adjust कर सकते है wind visor को जो कि आपको black color का देखने को मिलता है और इसमें आपको like side panels पर fairing पर आपको exam r की black color की badging देखने हो मिलती है and बात करें बाइक के tires के बारे में and brakes के बारे में तो बाइक में आपको काफ़ी अच्छे super wide tubeless tire दिये गए है बाइक के front में आपको 110 wise 70 mm का tire देखने हो मिलता है and साथी rear part में आपको 150 wise 60 mm का rear tire दिये गया है जो कि दौनवी tire आपको 17 inch के alloy wheel के साथ super wide tubeless tire offer किये गए है बाइक में आपको dual channel ABS का option देखने हो मिलेगा जी हाँ इसमें आपको anti-lock braking system का option भी दिये गया है जो कि ये बाइक safety के point of view से भी काफ़ी अच्छी है और दोस्तो मैं आपको बता दूँ bike के looks design style इतने अच्छे है जो कि मैं तो इस bike को देखते ही fan हो गया हूँ like इस segment में आपको काफ़ी अच्छे feature दिये गया है looks design style साथी color scheme को देखते हुए bike के price काफ़ी जदा affordable है and इसमें आपको split seat दी गई है and दोस्तो इस bike के अंदर आपको compact type का exhaust system देखने हो मिलता है जो कि देखने में काफ़ी जदा अच्छा लग रहा है and bike में दोस्तो आपको design काफ़ी अच्छी दी गई है यह जो कि आप देख सकते हैं बाकी hero ने इस bike के अंदर दोस्तो color scheme भी काफ़ी अच्छी offer की है इस bike में आपको overall 3 color option देखने हो मिलते है first iconic yellow and second turbo red and आपको matte phantom black देखने हो मिलेगा जो कि आप photo में भी देख पा रहे होगे बाकी दोस्तो में आपको बता दू bike के output figures यतने अच्छे हैं साथ ही आपको fuel tank पर dual tone color combination देखने को मिलती है जो कि yellow में आप black like glossy देख सकते हैं बाकी bike में आपको एक unique color देखने हो मिलता है matte phantom black जो कि bike पता नहीं देखने में कैसी लगेगे एकदम face to face बाकी दोस्तों अगर आपको 200cc की best fully fed sport segment की bike को buy करने का सूच रहे थे जिसमें आपको एकदम next level performance देखने हो मिल जाए एकदम feature loaded bike देखने हो मिल जाए अच्छे and साती like एकदम aggressive design के साथ तो definitely आप hero की charisma XMR 210 की तरफ जा सकते हैं यह top latest model है इसकी pre booking भी कर सकते हैं overall मैं आपको बताए हूँ दोस्तों 29 of August जो की आज ही है अगर इस bike की booking करना चाहते हैं तो आप 2 वज़े के बाद hero motocop की website को visit करकर इस bike को definitely like book कर सकते हैं जिसकी वैसे आपको delivery like जल से जल मिल जाएगी बाखी video informative लगी हो या फिर helpful लगी हो video को like कर देना आप हमारे चैनल पर दोस्तों नए आए हैं प्लीज चैनल को subscribe कर लेना ऐसी new interesting और updated and latest वीडियो हम आप लोग के लिए सबसे पहले लाते हैं मिलते हैं आप से लिए रेक ऐसी new interesting और updated वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care